कुईस्चिन है कि दो क्रमागत धनात्मक पुर्नांकों का गुननफल 306 है तो हमें पुर्नांकों ग्याद करना है तो अब देखिए दोस्तों इसको सुल्ब करने के लिए हम मान लेते हैं कि पहली संख्या X है तो दूसरी संख्या क्या हो जाएगी? X प्लस 1 या X मैनस 1 हो जाएगी क्योंकि यहाँ पे दो क्रमागत संख्या है क्रमागत क्या संख्या मतलब एक के बाद दूसरे वाली संख्या तो चुकि क्रमसर संख्या होगी इसलिए कोई X है तो दूसरा X प्लस 1 या X मैनस 1 होगी तो यहाँ पे हम x plus 1 मान लेते हैं तो दो संख्या हो गया x और x plus 1 अब प्रस्ण के अनुसार इन दोनों का गुनन रफल 306 है तो यानि कि हम लिख सकते हैं कि x into x plus 1 equals to 306 306 अब LHS को हम अगर solve करते हैं तो क्या हो जागा दोस्तो x into x को multiply करेंगे तो x square और x के साथ 1 को multiply करेंगे तो x तो x square plus x equal to 306 306 होगा इसको अगर हम 306 को left side में ले जाएंगे तो क्या हो जागा x square plus x minus 306 equals to 0 देखें दोस्तो अब यह जो equation आया है यह एक quadratic equation के form में आ गया क्योंकि यह ax square plus bx plus c के form में है जहाँ पे x का maximum value कितना है दो है तो यह एक quadratic equation है तो इस situation को हम एक quadratic equation के form में भी show कर दिये अब दोस्तों चुकि इसको हमें swap करना है x का value निकालना है तो हम factorization के method से इसका solution करेंगे तो यहाँ पे अगर आप दोस्तों इस equation को ax square plus bx plus c के form से अगर relate करते हैं equate करते हैं या फिर comparison करते हैं तो आपको पता चलेगा कि यहाँ पे a का value क्या हो जाएगा 1 हो जाएगा b का value क्या हो जाएगा b1 हो जाएगा और c का value minus 306 हो जाएगा तो अब हम इसको solve करने के लिए आपको सबसे best technique बताते हैं दोस्तों आप हमेशा इसको use किजेगा कभी भी factorization का quadratic equation का factorization को करना होगा तो इस technique का आप use करेंगे तो हमेशा आपको असान होगा तो यहाँ पे चुकी हम यह एक technique है कि यहाँ पे हम first term और last term first term क्या है a है और last term c है तो first term और last term का अगर multiplication करेंगे तो हमें कितना मिलेगा minus 306 जबकि mid term बीच वाला term या second term है वो क्या है one है यानि कि b का value one है तो हम b वाले term को इस तरह से express करेंगे इस तरह से लिखेंगे कि जो दो value में हम इसको लिखेंगे दो संख्या में लिखेंगे उस दोनों संख्या का multiplication जो होगा वो हो जाएगा यहाँ पे a और c के multiplication के बराबर यानि कि b के term को इस तरह से लिखेंगे कि वो minus 306 आ जाए और उसका sum जो है वो one आ जाए तो इसका best तरीका क्या है दोस्तों कि देखिए 306 जो है वो मोटा मोटी 200 और 400 के बीच में आता है अब 200 और 400 के बीच में आपको थोड़ा सा square याद रखना परेगा कि अगर 16 को square करेंगे तो क्या जाएगा 266 आएगा और 20 और 20 20 को multiply करेंगे तो वो 400 हो जाएगा यानि कि 256 और 400 इसी बीच में 306 आता है यानि कि हमारा जो संख्या होगा वो जो गुननफल होगा वो यह 16 और 20 के बीच की संख्या होगी अब अगर दो संख्या अगर ऐसे क्रमसा निकाले 16 और 20 के बीच का जिसका गुननफल 306 हो है तो हमको सबसे पहले यह देखना है कि 11 अस्थान पर 6 है लिखा हुआ है पतलब ऐसा दो संख्या चूज करेंगे जो जिसके गुननफल से 11 अस्थान पर 6 आ जाए तो अगर हम 16 मानते हैं और 17 मानते हैं तो 16 और 17 तो इसके एकाई अस्थान पर 6 इंटू 7 करेंगे तो 16 इंटू 742 यानि कि 2 आ जाएगा तो यह नहीं हुआ फिर उसी तरह से आगे बर किम ट्राइ कर लेंगे तो क्या होज़ेगा 17 और 18 17 और 18 अब 17 और 18 को जो मल्टिप्लाइ करेंगे तो हम यहाँ पर देख रहे हैं दोस्तो कि 7 और 8 है इसके एकाई अस्थान पर और जब इसको एकाई स्थान को मल्टिप्लाइ करेंगे तो 56 आ जाएगा यानि कि 6 आ जाएगा उसके एकाई स्थान पर इसका मतलब एक क्लू हमें मिल गया याकि हो सकता है कि 17 और 18 को मल्टिप्लाइ करने पर 306 आ जाएगा तो हम इसको करके भी देखेंगे तो मैं पता चल जाएगा कि सहीं मैं 17 और 18 को मल्टिप्लाइ करने पर 306 आ जाता है यानि कि हम इसको इस तरह से लिख सकते हैं कि यह X square plus X x-306 को हम इस तरह से लिख सकते हैं कि x square plus 18x minus 17x minus 306 equals to 0 अब देखिए दोस्तों यहाँ पर 17 और 18 को multiplication जब करेंगे भी को इस तरह से express हो गया तो यह आ जाएगा minus 306 का x square और इसका जो sum हो जाएगा वो simple x आ जाएगा 18x minus 70x is equal to simple x हो जाएगा तब x square equals to हो जाएगा यहाँ से हम x को common ले लेंगे दोस्तों तो क्या हो जाएगा x into x plus 18 और यहाँ से हम 17 को common ले लेंगे minus 17 को x plus 18 equals to हो जाएगा 0 अब यहाँ से अगर x minus 17 common आ जाता है तो x minus 17 into x plus 18 equals to 0 अब यहाँ से आपका 2 value निकल जाएगा या तो x equals to आजाएगा 17 और x plus 18 को निकलेंगे तो हो जाएगा x is equal to minus 18 अब चुकि minus वाली संक्या हमारा हो नहीं सकता क्योंकि धनात्मक पुर्णांग कह रहा है इसलिए minus 18 नहीं होगा तो x equals to 17 x संक्या होगी तो दूसरी संक्या क्या हो जाएगी x plus 18 यानि कि x plus 1 है तो x plus 1 करेंगे तो 17 plus 1 is equal to 18 यानि कि पहली संक्या 17 है और दूसरी संक्या 18 यहीं दोनों धनात्मक पुर्णांग है जिसका गुन फ़ल 306 हुआ फिसकांग